Hello friends, welcome back to my channel pooja styling world. आज मैं आपको स्लीव्स की कटिंग करना सिखाऊंगी। इसमें सभी प्रकार की स्लीव्स हैं, जिसमें छोटी से लेके बड़ी तक सारी स्लीव हैं। जो चूड़ियों वाली स्लीव्स आती हैं वो भी मैंने इस, इसमें ही वीडियो में ही बताऊंगी आपको। तो आप ये देखिए कि मैंने कुछ कट पीस रखे हुए हैं जिसमें मैं आपको स्लीव्स के सारे कटिंग सिखाऊंगी कि कैसे हमने sleeves cutting करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने साढ़े चार पे निशान लगा लिया है। चार इंच की हमारी बाजू तैयार होगी और ये हम दोनों मार्क इस तरह से लगा देंगे साढ़े चार इंच पे, ठीक है। और इसको हम अब स्ट्रेट कर लेंगे। ये देखिए, ये इस तरह से हमने ये स्ट्रेट कर लिया है। अब हमने इसमें यहाँ पे देखिए, ये साढ़े चार हमारा है, चार इंच हमारी बाजू तैयार आएगी। अब हम सवा दो इंच पे मार्क करेंगे जो हमने शोल्डर डाउन करना है, ठीक है। जो हमने शेप देनी है वो सवा दो इंच पे, टू पॉइंट टू फाइव पे हमने मार्क करनी है, ठीक है गाइस। ये देखिए टू पॉइंट टू फाइव यहाँ आता है और यहाँ से हम एट इंच का शोल्डर लगाएंगे। हमारा कुर्ती का साढ़े आठ है तो हम यहाँ पे आठ इंच पे निशान लगाएंगे, ठीक है गाइस। और यहाँ से हम हाफ में लेंगे चार इंच पे, जहाँ से हमने शेप देनी है। ये देखिए इस तरह से हम शेप दे देंगे, ठीक है। और यहाँ से हम बाजू का मूरी रखेंगे। बाजू की मूरी हमारी साढ़े छः है, साढ़े छः पे हम यहाँ से डेढ़ इंच का मार्जिन देंगे और हम यहाँ पे इन दोनों निशानों को मिला देंगे, ठीक है। अब हम यहाँ से इस तरीके से, ये देखिए हमारा मार्जिन हो गया। अब हम यहाँ से कट कर लेते हैं और ये हमने सवा दो इंच का रखा था, ये मैंने आपको जैसे बताया है, ठीक है। अब हम यहाँ से कट कर लेंगे और ये हमने शेप दे दी है, ठीक है। और ये हमारा शोल्डर का हो गया, जहाँ हमारा शोल्डर आएगा यहाँ पे मैं टुक लगा देती हूँ, ठीक है। अब यहाँ से ये देखिए हमने इस तरह से मार्जिन, बाकी का मार्जिन हटा देना है। अब हम यहाँ से इसको फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से। ये फोल्ड करके हम दोबारा से थोड़ी कटिंग कर लेंगे ताकि हमारा ये जो फोल्डिंग का है वो निशान बन जाए। ये देखिए हमारा ये फोल्डिंग का टुक आ गया है यहाँ पे, ठीक है। अब हम सेंटर का भी टुक लगा देंगे। अब ये देखिए हमने क्या करना है, दोनों बाजू हमारी कट गई हैं। अब हमने, हमने शेप देनी है। शेप कैसे देनी है मैं बताती हूँ आपको। ये देखिए दोनों बाजू को हम अलग अलग करके ये देखिए एक दूसरे के ऊपर ऐसे रखेंगे। पहले तो हम दोनों देखो मैं आपको दिखा रही हूँ, आपने बिल्कुल इस तरह से सेटिंग में रखना है। ये देखिए फिर एक दूसरे को इंटरफेस करेंगे ये इस तरीके से, ठीक है। अब हमने शेप देनी है। अब शेप कैसे देनी है मैं आपको बताऊं कि चार इंच का जो हमने मार्क लगाया था ना, चार इंच का हाफ में, वो उसमें टू इंच का लगाना है हाफ में, और यहाँ से हमने शेप देनी है। ये हमारी आधे से पौने इंच की शेप जाएगी, ठीक है गाइस। ये देखिए पौने एक इंच की शेप जाएगी और यहाँ पे हम शेप दे देंगे इस तरह से। ये हमारी फ्रंट शेप आएगी, ये देखिए, ये हमारी फ्रंट शेप आ गई है। ये देखिए, इस तरीके से हमने ये बाजू में फ्रंट की शेप दे दी है और इस तरीके से ये देखिए, ये हमारी स्लीव्स इस तरह से होगी तैयार।
ठीक है, इस तरीके की बाजू हमारी तैयार होगी।
ठीक है, और इस तरह से ये आपने भी कटिंग करनी है।
ठीक है।
पौनी बाजू का बताते हैं आपको, जिसमें ग्यारह इंच एल्बो बाजू भी बोलते हैं हम इसको। तो ये दोनों मार्क्स हम लगा लेंगे, इन दोनों को हम स्ट्रेट कर लेंगे और ऊपर से हम कट कर लेंगे स्ट्रेट करके। अब ये देखिए, ये एल्बो बाजू है हमारी, मैं इस पर एल्बो लिख देती हूँ ताकि हमें याद रहे। ये एल्बो बाजू है, मैंने लिख दिया है। अब ये हम इसका ना निकालेंगे, शोल्डर कैसे निकालते हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ पे आपको चेस्ट के अकॉर्डिंग मार्क करना सिखाऊंगी। तो देखिए, जैसे कि हमारी थर्टी फाइव बस्ट है, मैं पेपर पे समझाती हूँ आपको। Thirty five bust plus two inch, ये हमारी इंची टेप से आई है जो मेज़र किया था हमने, बॉडी का मेजरमेंट आई है, प्लस टू इंच हम इसमें करते हैं ऐड, तो थर्टी सेवन। अब थर्टी सेवन का शोल्डर निकालने के लिए हमें डिवाइड करना है पाँच से, तो थर्टी सेवन से हम डिवाइड करेंगे, को डिवाइड करेंगे सॉरी पाँच से, तो हमारा है सेवन पॉइंट फोर। तो सेवन पॉइंट फोर हमारा बस्ट का मेजरमेंट है जो शोल्डर का हमने लगाना है, ठीक है। ये देखिए सेवन पॉइंट फोर हमारा यहाँ आ रहा है, तो सेवन पॉइंट फोर हम यहाँ पे मार्क कर देंगे इस तरीके से। और अब ये देखिए, जो हम शोल्डर से उठाएंगे इस तरीके से, तो ये आठ आठ पे ही आ रहा हमारा, ये देख रहे हैं आप, आठ पे ही आ रहा हमारा यहाँ पे, ठीक है गाइस। आप चेक करना एक बार। तो ये निशान लगा दिया। अब हम इसका हाफ पे निशान लगाएंगे, जैसे कि हम लगा रहे हैं हर बाजू में चार इंच पे, चार इंच पे हम निशान लगाएंगे। अब देखिए, ये हमने निशान लगा दिया। निशान लगाने के बाद इस तरह से ही हम शेप देंगे। शेप देने के बाद ये देखिए, हमने इसमें मोरी लगानी है। मोरी हमारी साढ़े पाँच है, साढ़े पाँच लगा लेंगे जब हम मोरी को, तो हम शोल्डर के निशान से इस तरह से रैंडमली इस तरह फ्री हैंड मैच कर देंगे। अगर हमारी बस्ट पॉइंट ज़्यादा है, अगर थर्टी सेवन से प्लस है, तो हम शेपर पट्टी से भी यहाँ पे शेप दे सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से शेप देंगे ना हम, तो हमारा थोड़ा लूज में जाएगा। ये देखिए, मैं आपको प्रॉपर शेप दे के दिखाती हूँ। अगर थर्टी सेवन प्लस है, ये देखिए, ये हमारा इतना लूज आ गया है। ये हमारा जब थर्टी सेवन प्लस बस्ट होगी तब हमारी शेप इस तरह से शेपर से देनी है, ठीक है गाइस। अब हम इस तरह से ये देखिए, हम हम एक्स्ट्रा मार्जिन दे देंगे इसके अंदर, और ये भी हम मिला लेंगे। अब हम कट कर देते हैं।
अगर आपको स्लीव्स कट करने में कोई भी परेशानी आती है तब मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर वीडियो अच्छी लगती है तब भी मुझे कमेंट करें, मेरी वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। ये देखिए इस तरह से ये हमारा निशान आ गया फोल्डिंग का। और ये देखिए हम ये सेंटर से कट कर देते हैं और ये हम टुक लगा लेंगे यहाँ पे। ये टुक हमने याद से ज़रूर लगाने हैं, ठीक है गाइस। अब हम वही दो इंच का लगा के मार्जिन और यहाँ पे हम शेप देंगे। ये शेप हमारी एक इंच तक जाएगी। ये देखिए ये हमारी एक इंच तक शेप आएगी, ठीक है गाइस। और इस तरह से हम यहाँ सेंटर का टुक भी दे देंगे। और ये हमारी, ये देखिए शेप दे दी मैंने। और ये हमारी एल्बो बाजू की कटिंग भी हो गई है। इस तरह से ही आपने एल्बो बाजू की कटिंग करनी है, ठीक है गाइस। अगर आपको कोई दिक्कत आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अब हम लेते हैं पौनी स्लीव्स। पौनी स्लीव्स यानी पंद्रह से ऊपर जो होती है, कोनी से नीचे। अब इसमें देखिए चार फोर फोल्ड करे हैं मैंने। इसी तरह से फोर फोल्ड मैंने हर हर स्लीव्स में करने हैं आपको। ये फोल्ड फोल्ड करके इस तरह से ही हम स्ट्रेट मार्क दे देंगे। अगर गाइस मेरी वीडियो में आपको कुछ भी समझ में नहीं आता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएँ कि आपको क्या समझ नहीं आया, तो हम कमेंट का ज़रूर रिप्लाई करेंगे। और ये देखिए सिक्सटीन पे हमने मार्क करना है। ये साढ़े पंद्रह तैयार है हमारी स्लीव्स, तो हम सिक्सटीन पे मार्क कर देंगे। और ये हम मार्जिन भी साथ में ऐड कर देंगे इसमें। अभी हम स्ट्रेट कट कर लेते हैं ऊपर से ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। अब ये देखिए ये हमारा सेवन पॉइंट फोर आया था, जैसे कि मैंने पहले ही वीडियो में निकाला था। अगर किसी ने स्किप करके वीडियो देखी है तो दोबारा से देख लें वो। यहाँ पे हम थ्री पॉइंट हाफ लगाएंगे। यहाँ पे ये देखिए पौनी स्लीव्स है, ये थ्री एंड हाफ लगाएंगे मार्क। और सेम यहाँ से शोल्डर का निशान देंगे वही फोर इंच पे। और यहाँ पे मोहरी का निशान लगा के और शेपर पट्टी से हम यहाँ पे मिला देंगे, क्योंकि स्लीव्स हमारी लंबी हो जाती है तो शेपर पट्टी से अच्छी फिटिंग आएगी। ये देखिए यहाँ से हम फोल्ड करके इसलिए काटते हैं ताकि हमारा मार्जिन एकदम बिल्कुल जब हम फोल्ड करें तो आसानी से सेट हो जाए। हमने अब इसमें मार्जिन भी दे दिया है। अब हम इसको कट कर लेते हैं।
क्या रह गया?
अब ये देखिए हमने ये कट कर लिया, अब हम इसमें मार्जिन भी कट कर लेंगे। टुक हमने साथ ही साथ लगाना है, मोढे का भी टुक लगा देना है, सेंटर का भी टुक लगा देना है, वो हमने साथ ही साथ टुक लगा देने हैं। अब इसमें भी हमने वही दो इंच पे, ये मैं रैंडमली आपको करके दिखा रही हूँ भी इस तरह से ही हमने इसमें सेम जैसे एल्बो sleeves में हमने दी थी छांट, इसी तरह से उसमें भी हमने छांट दे देनी है। देखिए इस तरह से नज़र आएगी ये sleeves हमारी, और ये हमारी पोनी sleeves की कटिंग हो गई है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि भी एक जोड़ वाली sleeves होती है जो हमारी एक तरफ मुँह जाते हैं जिसके, ये देखिए साइड से जो शर्ट के साइड से जो फैब्रिक निकलता है उसमें मैं आपको sleeves cutting करना सिखाऊंगी, जिसमें एक ही साइड मुंह होते हैं। ये भी मैं पोनी sleeves ही सिखाऊंगी आपको, पर ये जो थी हमारी इसमें कोई पेड़ वगैरह का था नहीं। अब इसमें देखो ये जैसे एक ही साइड है इसका रुख ना, और ये शर्ट के साइड में से पीस निकला, तो हमने ये कैसे मैनेज करना है। अब इसमें भी हम सिक्सटीन इंच पे निशान लगा लेंगे, पहले स्ट्रेट कर लेते हैं। ये देखिए सिक्सटीन इंच पे निशान लगा के अठारह दो इंच हम मार्जिन का ले लेंगे, आधा इंच ऊपर जाएगा और डेढ़ इंच हमारा नीचे का फोल्ड होगा, ठीक है। और इसी तरह से हम एक बाजू कट कर लिया और सेम ही फ्लो में हम दूसरी भी बाजू कट कर लेंगे। देखिए दोनों साइड इनके दोनों मुंह ऊपर होने चाहिए, जो रुख है इनका फ्लावर्स का। इस चीज़ को आपने बहुत ध्यान से समझना। देखिए दोनों के रुख ऊपर की तरफ हैं। अब प्रेस लगा देंगे हम इस पर ताकि स्ट्रेट हो जाए।
अब ये देखिए कि हम शोल्डर देखिए हमारा कितना है शोल्डर, हमारा है सेवन पॉइंट फोर, तो हमारा बिल्कुल सिरे पे आ रहा है, तो इसीलिए हम इसमें वो हाफ जोड़ जोड़ वाला नहीं करेंगे, हम इसमें आगे ही रखेंगे। जो चार इंच का चार पल्ले होते हैं ना, चार पल्लों का जोड़, वो हम आगे रखेंगे क्योंकि हमारा कपड़ा भी फैब्रिक भी कम है। ये देखिए ना तो हमारा नीचे से पूरा आता ना ऊपर से पूरा आता, इतना गैप हमारे इसमें। तो हम ये देखिए अब इसके भी रुख हम ऊपर की तरफ ले लेंगे। पहले हम साढ़े तीन इंच का मार्क लगाएंगे। ये देखिए जो हमारा शोल्डर का कट है, उसके बाद हम इस पल्ले को रखेंगे इस तरीके से, ठीक है। और फोर फोल्ड में हम इसको रख लेंगे इस तरीके से। आप देखना, ये देखिए हमारा नीचे से भी छोटा है और ये ऊपर से भी छोटा है। और हमने प्रेस लगा लगा के करना है ताकि बिल्कुल भी कोई इसमें झोल ना आए, कोई भी दिक्कत ना आए। अब ये देखिए इस तरीके से हमने साढ़े तीन इंच पे मार्क किया था। अब इसको हम स्ट्रेट लाइन लगा लेते हैं ताकि आपको भी आइडिया रहे। और सेवन पॉइंट फोर हमारा बॉडी मेजरमेंट आ रहा था। अब ये देखिए ये हमारा इसके ऊपर आ रहा है क्योंकि जोड़ रखे हैं हमने, तो उसके अंदर भी जाएगा जॉइंट के ऊपर। अब सोलह इंच पे हमारा मार्क है स्लीव्स का। ये देखिए ये हमारा बिल्कुल पूरा पूरा सा आ रहा है और ये डेढ़ इंच का हमने मार्जिन लिया है। अब यहाँ से हम वही चार इंच पे इस तरह से ये कटिंग कर देंगे, ठीक है गाइस। कटिंग आपने सीख ही लिया कि शोल्डर की कैसे कट देना है इसके ऊपर बाजू में। अब ये देखिए ये मैं सिर्फ आपको इसमें फ्लावर्स का दिखा रही हूँ कि फ्लावर्स वाली बाजू हो तो अगर हम कैसे कट कर सकते हैं। अब मोहरी रखी, मोहरी हमारी साढ़े पाँच है, ठीक है। अब शेपर पट्टी की मदद से देखिए हमने इसमें निशान लगाना है। अगर आप इस तरीके से sleeves cutting करेंगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। ये देखिए ये हमारी कटिंग हो गई है। हम इस तरह से इस तरह फोल्ड कर लेंगे। अब ये देखिए ये जोड़ हमारे नीचे से एक्स्ट्रा नहीं जाने के, क्योंकि नीचे से तो हमारी मूरी कंप्लीट ही थी, वो इस तरह सिलाई में आ जाएगी। वो देखिए तो जोड़ हमारे ये मार्जिन में चले जाएंगे, तो हमें कोई दिक्कत नहीं आने की। और हमारी स्लीव्स भी बिना जोड़ के ही बन गई है। और ये जोड़ हमें देने पड़ते हैं क्योंकि मार्जिन के लिए। ये देखिए सेम हमने इसमें फ्रंट कटिंग कर दी है, ठीक है। ये हमारी स्लीव्स का एंड हो गया। ये देखिए ये हमारे जोड़ आ गए इस तरीके से। और अगर आपने ये मार्जिन कट करना है ना तो दोनों साइड एक दो, मैंने आपको पहले भी बताया कि एक, एक दूसरे को इंटरफेस करने चाहिए ये।
ये देखिए, एक दूसरे को इंटरफेस कर रहे हैं। ठीक है गाइस, ये देखिए, ये हमारी स्लीव्स की होगी कटिंग कंप्लीट। ये जोड़ मैंने आपको रखना सिखाया, इसमें भी कैसे जोड़ वाली बाजू बनाते हैं। ठीक है गाइस, अब मैं आपको पूरी बाजू की जो चूड़ियों वाली बाजू होती है वो दिखाऊंगी। ये देखिए गाइस, अब मैं इसमें आपको हैवी sleeves cutting करना बताऊंगी। ये इसमें हैवी साइज़ की स्लीव्स कैसे कट करनी है। ठीक है, उसके लिए हम सेम मेथड यूज़ करेंगे। ऊपर से भी स्ट्रेट लाइन, नीचे से हमारी जितनी भी हमने लेंथ लेनी है, लेंथ हैवी साइज़ में सोलह में पौनी आ जाती है आराम से, पंद्रह सोलह में, तो हम पंद्रह पे मार्क लगा लेंगे। ये देखिए, ये हम मार्जिन का ले लेंगे। जो हमारे कई बार ये होता है ना कि भी हमारा जो बाइसेप्स होते हैं बहुत ज़्यादा हैवी हो जाते हैं, कोई हैवी साइज़ में इतना हैवी भी नहीं होता और बाइसेप्स बहुत हैवी हो जाते हैं। तो आप हमेशा से ही चाहे स्लिम हो चाहे कैसे भी हो, बाइसेप्स का मेज़रमेंट ज़रूर लें। अब ये देखिए, मैं बॉडी मेज़रमेंट से निकाल लूँगी ये, जैसे मैंने आपको बताया था कि भी बस आ, कैसे निकालते हैं। ये फोर्टी फोर साइज़ के लिए है, ये फोर्टी फोर में प्लस टू इंच करें और फोर्टी सिक्स आ गया। वही same forty six divide by five, nine point two, तो यहाँ आ गया हमारा नाइन पॉइंट टू। तो यहाँ भी हम साढ़े तीन इंच पे ही लगाएंगे, ये निशान हम साढ़े तीन इंच पे ही लगाएंगे, हैवी हो चाहे कैसा भी हो। ठीक है, अब हम इसको स्ट्रेट कर लेते हैं। स्ट्रेट हमने क्यों किया, ये देखिए नाइन पॉइंट टू पे हम निशान लगा रहे हैं, नौ में दो लाइन ऊपर।
यहाँ पे हम मार्क करेंगे। इसका शोल्डर आएगा दस, ये देखिए दस। दस पे हम हाफ करेंगे तो पाँच आएगा हमारा। ये देखिए इस तरह से इंची टेप भी रख सकते हैं इस तरीके से, और इस तरह से हम इसको कर्व देंगे। ये कर्व ज़्यादा तो देते हैं क्योंकि अगर इतना हैवी साइज़ होता है तो उसके शोल्डर पे थोड़ा हैवी होते हैं, जिसकी वजह से ये कर्व उसको मैनेज कर लेता है। अब ये देखिए कि कईयों के बाइसेप्स बहुत हैवी होते हैं, तो मैं हैवी साइज़ के हिसाब से बता रही हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे नाइन इंच है, यानी अठारह इंच उनका बाइसेप्स है। तो आप ये देखिए करें भी कितने इंच पे उनका हैवी है। तो मेरा जो कस्टमर है उनका सेवन इंच पे नाइन इंच आता है, यानी सेवन इंच बाजू की लंबाई लेने पर उनकी जो मोहरी है वो अट्ठारह बनती है। ये देखिए सेवन इंच पे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ कि भी ये देखिए ये यहाँ पे नौ इंच आ रहा है, ठीक है। तो मैंने नौ पे मार्क कर लिया है। कई बार ऐसा होता है ना कि कुर्ती तो हमारी फिटिंग में बनी होती है, पर हमारा बाजू का मेजरमेंट सही नहीं होता, जिसकी वजह से कुर्ती सही नहीं फिटिंग बैठती है। और बाजू की मोहरी देखिए साढ़े छः है। तो अब इसका निशान कैसे लगाना आपको मैं आपको बताती हूँ। शोल्डर भी इसका दस आ रहा है, यहाँ से हमारा हैवी हो जाता है साइज़, कईयों का मांस भी लटका होता है यहाँ से। तो अब हमने शेपर इस तरह से बाहर रखना है, इस तरीके से, और इस तरीके से मार्क करना है। और आपने ये ध्यान देना है कि अगर कोई प्लस साइज़ में आता है तो उसको आप बाइसेप्स उसका ज़रूर मेज़रमेंट कर लें, उसका मेज़रमेंट ज़रूर ले लें ताकि आपकी कुर्ती बनाते वक्त कोई भी दिक्कत ना आए। ये देखिए, ये देखिए इस तरीके से मैंने ये कटिंग कर लिया है। अब यहाँ से सेम प्रोसीजर वही फोल्ड करके हमने यहाँ से मार्जिन को कट करना है। पर जब भी आप हैवी साइज़ का मेज़रमेंट लेंगे तो बाइसेप्स को ज़रूर नापना, ताकि आपको पता पता। तब हम यहाँ पे टुक का निशान देंगे, एक टुक हम यहाँ भी देंगे ताकि हमें याद रहे कि भी यहाँ से हमने प्लस लेना है। वही सेम इसका हम हाफ लेंगे, टू एंड हाफ पे आ जाएगा निशान, और यहाँ से हम शेप दे देंगे। फ्रंट की शेप इसकी ज़्यादा आएगी, सवा इंच के आसपास आएगी, क्योंकि ये साइज़ हमारा हैवी है। ये देखिए हमने दोनों पल्लों को इस तरह से रखना है। दो पल्ले लिए थे हमने और दो पल्ले बाहर की तरफ से, ये देखिए दो पल्ले बैक के, दो पल्ले फ्रंट के, इस तरीके से हमने कटिंग कर दी है।
ये हमने यहाँ रखना है कि भी ये हमारा यहाँ से अठारह इंच पे आएगा। ठीक है गाइस, ताकि अगर हम स्टिच करते वक्त हमें कोई भी दिक्कत ना आए, अगर हम स्टिच करें तो हमें याद रहे कि यहाँ से हमें अठारह लेना है। ठीक है गाइस, ये हमारा था हैवी साइज़ का। अब मैं आपको बताऊंगी जो हमारी चूड़ियों वाली स्लीव्स चल रही है ना, जिसमें गैदरिंग डलती है, उसकी हमने कैसे कटिंग करनी है। अभी हमारी है कि लंबी sleeves, लंबी sleeves यानी चूड़ियों वाली sleeves. अब इसको भी हमने फोर फोल्ड में ही कट करना है, फोर फोल्ड में रखना है इसको। ठीक है, अब ये हमारा देखिए फैब्रिक ये हमारा थर्टी वन इंच है, तो हाफ इंच का तो हमारा निकल जाएगा। अब ये देखिए इक्कीस इंच की उसकी बाजू तैयार है। ठीक है, रैंडमली जिनकी फाइव टू तक होती है, फाइव थ्री तक, फाइव टू तक हाइट होती है उनकी, उनकी ट्वेंटी या ट्वेंटी वन बाजू होती है। जिनकी फाइव फोर प्लस हाइट होती है उनकी ट्वेंटी थ्री प्लस जाती है बाजू। अब ये देखिए मैंने दोनों मार्क कर दिया, मैंने सारा कपड़ा रख दिया चूड़ियों के अंदर। अब हम सेम प्रोसेस से इसको कटिंग कर लेंगे। लंबी बाजू में हमें थ्री एंड हाफ ही रखना है। ठीक है, शोल्डर का डाउन यहाँ पे हम मोरी लेंगे, मोरी लेंगे हम यहाँ पे चार इंच की। ठीक है गाइस, कईयों ने हमें कमेंट करके पूछा था कि भी अगर लंबी बाजू हो तो उसके कैसे मेज करना है, कैसे उसका निशान लगाना है। तो मैं आपको बता रही हूँ कि भी कैसे हमने इसका निशान देना है। तो आप ध्यान से देखिए। अब तो हमने ऊपर मार्किंग जो हमारी नॉर्मल बाजू है ना, वहाँ तक मार्किंग हमने सेम करनी है जो हमारी यहाँ तक आ जाती है। ठीक है, अब यहाँ पे इस तरह से हमारी चूड़ियाँ पड़ जाएंगी। तो ये चार इंच हमने तो रखना है कि भी थोड़ा ऊपर जाएंगी तो हमारी टाइट होएगी। अब नीचे भी हम चार इंच ही रखेंगे, ये देखिए चार इंच, और यहाँ से हम स्ट्रेट कर लेंगे क्योंकि आएगी तो हमारी कलाई पर ही ना ये चूड़ियाँ। ये देखिए इस तरह से ये चूड़ियाँ यहाँ पर बन जाएंगी। हम कटिंग कर लेते हैं। अब ये देखिए ये हमारी चूड़ियों वाली बाजू हो गई है। इस तरीके से हमारे ये मतलब गैदरिंग आ जाएंगे। जब हम इसमें फिटिंग डाल लेंगे ना, जब इसको हम, तब इस तरह से हमारे ये चुन्नट आ जाएंगे। इसमें हम लास्टिक भी लगा सकते हैं, कईयों को अगर लास्टिक पसंद हो तो लास्टिक भी लगवा सकते हैं आप। और ऊपर से नॉर्मल रखनी है, लास्टिक हमारी इतने में ही लगेगी। <coughs> ठीक है गाइस, ये हमारी होगी चूड़ियों वाली बाजू। और मैंने आपको छोटी बाजू से लेकर चूड़ी वाली बाजू तक सारी बाजू की वीडियो कटिंग बता दी है आपको। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। जिसने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मेरी वीडियो को।